Johar Hazaribagh, झारखंड के सबसे हॉट सीट Giridih में आजसू ने अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया गया है। सिटिंग एमपी चंद्र प्रकाश चौधरी जी को मैदान में उतारा गया है। आपको बता दूं कि Giridih सबसे हॉट सीट क्यों है, क्योंकि इसी Giridih से jbkss के जयराम महतो, जिनको लोग टाइगर टाइगर कहते हैं, एक डेढ़ साल में इतनी ज़्यादा पॉपुलैरिटी की है झारखंड में कि इतना भी कोई नेता इतना पॉपुलर नहीं है। जयराम महतो Giridih से चुनाव लड़ेंगे, ये पहले ही घोषित कर चुके हैं और फील्ड में काम भी कर रहे हैं। तो अब Giridih का हॉट सीट इतना महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि नया लीडर जो है वो मैदान पर उतरा है और उनके सामने जो है एक वैसे प्रत्याशी हैं जो पहले से चुनाव जीत चुके हैं, एमपी का चुनाव जीत चुके हैं और लोकसभा में Giridih का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब जयराम महतो और चंद्र प्रकाश चौधरी दोनों में टक्कर होने जा रहा है। Giridih की जनता क्या कहती है, कौन जीतेगा इस बार Giridih का मैदान, कौन जीतेगा Giridih का? Giridih का चुनाव महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि jbkss अगर एक भी सीट जीतती है Giridih से तो उनका परचम लहरेगा और एक बड़ी पार्टी उभर के आएगी। और Giridih जीतने के बाद जयराम महतो की पार्टी शायद विधानसभा में भी कुछ बड़ा कर ले। तो इसी को लेकर पूरे झारखंड की नज़र जो है वो Giridih पे है और Giridih सबसे हॉट सीट बनता जा रहा है। झार-, झारखंड में बीजेपी ने अपने प्रत्याशी हर जगह पहले ही घोषित कर दिए थे, लेकिन तीन जगह उसने डिले किए, जिसमें Giridih, धनबाद और चतरा सीट थी। धनबाद और चतरा की सीट में तो प्रत्याशी घोषित कर ही दिया था दो एक दिन पहले, लेकिन आज जो है आजसू ने Giridih विधा Giridih लोकसभा सीट का भी प्रत्याशी घोषित कर दिया गया है और चंद्र प्रकाश चौधरी जो है सिटिंग एमपी वो खड़े हो रहे हैं Giridih से और उनके सामने जो रहेंगे jbkss के युवा नेता जयराम महतो रहेंगे। तो कौन जीतेगा Giridih? Giridih हॉट सीट है, झारखंड का जो है वो Giridih पे नजर है। jbkss क्या एक भी सीट जीतती है या और भी जगह पे jbkss अपना परचम लहराएगी, देखेंगे आगे चुनावी माहौल में।